हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं six of swords and pushing upward. और देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए रीलोकेशन हो सकता है, change of place, change of residence, change of office, change of job या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस भी रह सकते हैं। और देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग ये कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ें आपको पीछे परेशान कर रही थी, कहीं उनसे ही आप आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए नीचे पुशिंग अपवर्ड का कार्ड कहता है कि जो भी आप पाना चाहते थे बहुत टाइम से, अगेन जो भी आपका मकसद था, गोल था, कहीं इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि आप उसके बहुत करीब हैं और थोड़ा सा भी आप एफर्ट करेंगे, थोड़ी सी भी आप मेहनत करेंगे तो अपने गोल, अपने मकसद को आप अचीव कर लेंगे। और देखिए ऐसे में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है Pisces कि जो भी चीज़ें हमें डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं हमारे गोल, हमारे मकसद से, उनको हम ज़रूर अवॉइड करें या फिर इन डिस्ट्रैक्शंस को हम अपनी लाइफ में ना आने दें। और देखिए जनरल रीडिंग है तो फिर से मैं कहूँगी कि सबके लिए डिस्ट्रैक्शंस डिफर कर सकती हैं। कुछ लोगों के लिए इमोशंस हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए सेंटिमेंट्स हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए negative thoughts, negative belief systems हो सकते हैं। और देखिए ये जो दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट डिस्ट्रैक्शंस हो सकती हैं जिनको अवॉइड करना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करके उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी कि आप बहुत करीब हैं और उस ड्रीम के फाइनलाइज होने की पॉसिबिलिटी इस वीक बहुत ज़्यादा है। और आप उसी डायरेक्शन में अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे तो डेफिनेटली आप उसको अचीव भी कर पाएंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of swords and modesty. और देखिए मॉडेस्टी का कार्ड कहीं चीज़ों को सिंपल रखने की बात करता है और Pisces ज़िंदगी बहुत ही सिंपल है, कहीं हम ही इसको कॉम्प्लिकेट करते हैं जब हम ओवर एम्बिशियस हो जाते हैं, ओवर इमोशनल हो जाते हैं, ओवर सेंटिमेंटल हो जाते हैं एंड रिजल्ट के साथ बहुत अटैच होते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि जब किसी भी चीज़ को हम ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं तभी कहीं हम अपनी ज़िंदगी को भी कॉम्प्लिकेट करते हैं। और शायद इसीलिए देखिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि इस वीक जो भी आप पाना चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड एक क्लैरिटी ला रहे हैं। कहीं आप इमोशंस को साइड पे रख रहे हैं, अटैचमेंट्स को साइड पे रख रहे हैं, सेंटिमेंट्स को साइड पे रख रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी कि अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक क्लैरिटी लेकर आ रहे हैं। आप लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप माइंड से अगेन चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज़ की जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत हो रही है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई ऐसी फीमेल काफ़ी आपके लिए सपोर्टिव भी रह रही हैं। तो देखिए ओवरऑल पर्सनल फ्रंट के लिए हम देखें तो आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप माइंड से चल रहे हैं और इन एनर्जीज़ के पीछे मकसद यही है कि आप चीज़ों को सिंपल रखना चाह रहे हैं। और जो लोग ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए ख़ास मैसेज है कि ऐसी एनर्जीज़ में स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में रहना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्टार्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you can manifest your every wish. तो देखिए यहाँ पर नटशेल में स्टार का कार्ड कहता है कि इस वीक प्लैनेटरी पोजीशन या फिर स्टार्स बहुत बहुत फेवरेबल हैं आपके लिए। तो जो भी आप अपनी लाइफ के लिए चाहते हैं, जो भी आपकी विशेज़ हैं, डिज़ायर्स हैं, उनको कैसे आप रियलिटी में कन्वर्ट करें, आप उसके ऊपर फोकस करें और इसी से ही रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैंसर साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट हुआ, कितना आप कनेक्ट कर पाए।